तो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपके पास Redmi Note 5, Redmi Note 5 Pro, Redmi Note 8, Note series में आपके पास कोई भी Redmi का मोबाइल है तो आप उसे किस प्रकार से रीसेट कर सकते हैं। दोस्तों, कई बार हम मोबाइल रीसेट करते हैं, लेकिन मोबाइल रीसेट करने का तरीका गलत होने की वजह से हमें काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको यही तरीका बताएंगे, आपको बिल्कुल सही तरीका कि आप अपने मोबाइल को किस प्रकार से रीसेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अब आपको दिखाने वाले हैं मोबाइल को रीसेट कैसे करें। पहले आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग ओपन करनी है और आपको सबसे ऊपर ही अबाउट फ़ोन वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको उस पर क्लिक करना है और आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है तो फैक्ट्री रीसेट दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको सबसे नीचे दिखाई दे रहा होगा इरेज ऑल डेटा, इस पर क्लिक करना है। तो अगर आपने अपने मोबाइल में पासवर्ड लगाया है तो आप पासवर्ड डालिए। तो इसके बाद यह देखिए आपके पास नौ सेकंड का टाइम चलेगा, नेक्स्ट स्टेप लिखा हुआ आएगा यहाँ पर। आप इसे टाइम को चल जाने दीजिए और नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर दीजिए। दोस्तों, हम थोड़ा वेट कर लेते हैं। यह देखिए हम इसे नेक्स्ट क्लिक करेंगे। अब हमारे पास चार से पाँच सेकंड का टाइम फिर चलेगा। इसके बाद हम फिर से ओके कर देंगे। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, अब हम ओके कर देते हैं। अब यह देखिए हमारा मोबाइल स्विच ऑफ हो जाता है और जो हमारा मोबाइल रीसेट होगा, मोबाइल की फैक्ट्री डेटा रीसेट होगा, वह प्रोसेसिंग करनी शुरू कर देगा। दोस्तों, हम थोड़ा इंतज़ार कर लेते हैं। दोस्तों, यह देखिए थोड़ी देर इंतज़ार करने के बाद हमारे मोबाइल की स्क्रीन पर Redmi का लोगो आ चुका है। दोस्तों, हम थोड़ा इंतज़ार कर लेते हैं। इसके बाद हमारे फ़ोन पर लोडिंग चलेगी। यह देखिए आप देख सकते हैं हमारा मोबाइल रीसेट हो रहा है। आप थोड़ी देर वेट कर लीजिए, जितने ये कंप्लीट होगा इसके बाद अगला सेटअप आपको दिखाई देगा। यह देखिए दोस्तों, आप आपको फिर से Redmi का लोगो दिखाई देगा। हम थोड़ी देर और वेट करते हैं तो आप देख सकते हैं हमारे सामने MIUI लिखा हुआ आया है। दोस्तों, जो भी मोबाइल का मॉडल होता है। दोस्तों, यह लोगो हमें थोड़ी देर तक शो होगा, इस पर हमें थोड़ा वेट करना है। हमें तीस से एक मिनट तक, तीस सेकंड से एक मिनट तक का समय लग सकता है या आपको ज़्यादा टाइम भी लग सकता है। दोस्तों, इसके बाद आप देख सकते हैं हमारे सामने नेक्स्ट सेटअप क्या होगा। हम थोड़ा वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, आप देख सकते हैं हमें काफ़ी टाइम वेट करते करते हो चुका है। दोस्तों, आपको भी इंतज़ार करना है। हमारे सामने यह देखिए नया स्क्रीन आ चुकी है। जस्ट ए सेकंड, हमें थोड़ी देर वेट करना है। तो यह हमारे सामने फिर से एक लोगो आ जाएगा MIUI 12। दोस्तों, इस लोगो पे हमें निशान आ रहा होगा एरो का, हमें इस पर क्लिक करना है। लाइट में ठीक से दिखाई नहीं दे रहा होगा। अब हमें लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है, हिंदी या इंग्लिश। हम हिंदी पर करके यहाँ से नेक्स्ट कर देते हैं। अब हमें कंट्री सिलेक्ट करनी है, हम यहाँ से नेक्स्ट कर देते हैं। यह देखिए अब हमारे सामने नेक्स्ट सेटअप आएगा। हमें प्राइवेसी पॉलिसी एक्सेप्ट करनी है और यहाँ से नेक्स्ट कर देते हैं। अब हमारे सामने थोड़ी सी चेकिंग, सिम कार्ड की चेकिंग करेगा। आप देख सकते हैं, हम इसे बैक करके दोबारा से दिखाते हैं आपको।
यह देखिए, हमें प्राइवेसी पॉलिसी करके हम इसे स्किप कर देते हैं और हमें फिर चेक अगेन पर करते हैं और आगे कर देते हैं। हम इसे भी स्किप कर देंगे दोस्तों। आपको वाईफाई खोलकर नेटवर्क कनेक्ट नहीं कराना है, आपको नीचे स्क्रॉल करना है और एक स्टेप कर देना है। अब आप देख सकते हैं आपके सामने जस्ट ए सेकंड आ चुका है। अगर आप कोई भी लॉक लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, वरना स्किप कर दीजिए नीचे नीचे से। दोस्तों इसके बाद हम इस सेट को भी स्किप करते हैं। तो आपको नीचे स्क्रॉल करना है और आपको इसके नेक्स्ट कर देना है। अब आपको इसे एग्री पर क्लिक करना है। तो आपसे ऐप इस्तेमाल करने की कंडीशन पूछी जाएगी कि आप किस कंडीशन में एप्लीकेशन इस्तेमाल करना चाहते हैं। अगर आप दूसरे वाले पर क्लिक करते हैं तो जैसे कि एप्लीकेशन ऊपर को खुलते हैं तो ऐसे शो होंगे, वरना आप क्लासिक पर रहने दीजिए। दोस्तों इसके बाद हम नेक्स्ट करते हैं तो हमारा सेटअप कंप्लीट हो जाएगा और थोड़ी लोडिंग चलेगी और इसके बाद हम थोड़ा इंतज़ार कर लेते हैं और हमारा मोबाइल ऑन हो जाएगा। दोस्तों आप भी देख सकते हैं कि हम, हमारे मोबाइल में अब नीचे लोडिंग वाला ऑप्शन शो हो रहा है। यह देखिए, आप देख सकते हैं, आपको ठीक से दिखाई नहीं दे रहा होगा। ऐप्स लोडिंग हो रहे हैं, जो हमारे फ़ोन में ऐप्स आते हैं वह सभी ऐप्स लोडिंग हो रहे हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों अभी हम थोड़ी और देर इंतज़ार कर लेते हैं। इंतज़ार करते करते काफ़ी टाइम हो चुका है, तो दोस्तों हम कुछ टाइम और इंतज़ार कर लेते हैं। यह देखिए हमारे पास नेक्स्ट स्टेप आ चुका है। आप देख सकते हैं जस्ट एक सेकंड रुकने को बोल रहा है। हम थोड़ी देर यहाँ पर वेट कर लेते हैं तो हमारा मोबाइल ऑन हो चुका है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा मोबाइल में अब बिल्कुल कुछ भी नहीं बचा है। जैसे कि पहले फ़ोटो थे, वीडियो थी, अब मोबाइल में कुछ नहीं बचा है। जैसा मोबाइल कंपनी से आता है अब मोबाइल वैसा ही रह गया है। दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें एक भी फ़ोटो बचा है और ना ही इसमें कोई वीडियो बची है। दोस्तों आप भी अपने मोबाइल को इस प्रकार से आसानी से रीसेट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों मिलते हैं अगली एक और नई वीडियो में।